Hey guys, welcome back, और इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ 10.5i C2 MacWarrior की और इससे पहले मैं रिव्यू के था 10.5i C3, अगर आपने रिव्यू नहीं रेखा है तो आप बल्कुल देख सकते हैं, लिंक इन देस्क्रिप्शन बेलोग और फिर्स्ट आ थैंक्स to keephifi. काम में बूर की रेखा हूँ 11.5 लूर का फिर्स्ट्राइए. o. पॉर संदिग में रिवाइव आप दो को चेता हूँ 9 लूर को चलब सब्सक्राइब कर दिए इसके साथ ही और दो पेदा दो को पहले हैं पने मिल बता दिता हूं कि यह से जेब मैं है इसका जो प्राइस सं तो गैस अगर आपने लास्त वीवट देख था C3 का तो आपको पता होगा मैंने कहा था कि आपने आपी वार्म लीड दे इम्सेंगेर रिखते हैं वहीं प्रश्ड भॉर्म लेखते हैं और अपने आप में रिखता है C2 Mac Warrior यह करते हैं कि इससे बाता हैं कि वाहना है कि बहुत लोगा यह आपको पहले बतायता हूना है यहांकि क्यास के अधिया मैं प्रद्जातों को से बात करने भाला हूं भूख को क्या लिए भी शे कि कि आप यार इस रीवी़ को पूरा देखें इसलिए मैं रीवी़ को कंसाइस रखने वाला हूँ सबसे पहले बात करते हैं यहां पटी यहां पे इसके ऐर कप्स की इयर कप्स ऑविस्टिए यहां पे मेतल मेड हैं बहुत सॉलिड है यानों कि जिसका नम है ना MEC वारियर पूरा यार वो रिजंबल होता है यानो कि रिफलिक्ट होता है इसके डिसाइन में इंड़स्टरिल काइंड अफ डिसाइन है देखने में सुंदर नहीं लगता, रगेड लगता है और सॉलिड एम स्टूड़ी लगता है इन दोनों के ही एरकप्स मेटल मेट थे हैं लेकर इतना सॉलिड मेटल था ना कि कान में आपको हेविनेस फील होती थी C2 Mac Warrior में आपको भी हेविनेस फील नहीं होगी C2 Mac Warrior के यह कप्स हैं वो अपने आप में हाउस करते हैं 10 mm का सिंगल डानेमिक ड्राइवर जिसमें की जो डाइफ्राम है वो लिक्विड क्रिस्टल पॉलिमर और मेरे क्याल से जो CCACR या उसमें भी LCP डाइफ्राम ही जूस हुआ का और यहां पर इपको मिलते हैं 1.2-metre की OFC ताइस ओक्सिजन-free copper और यहां पर इंटरफेस मिलता है वह मिलता है तू-Pen 0.78 mm का पर स्विश्य मारं सेडलिंड पर यहां पर यहां पर आपको इन्च रिच श्राइफोसी स्थेडांस के इसका एक इंचेशन के विछणो क çıkar GI मने उन्हें हरें वारीय से स्पयर यहां पर हम इसकिल बीूल को एक online करने इलगा यहां वी न द्रट में आप कर दोका है लेकिन ब्राइट के मतलब आप यह सोचते हैं कि इसमें ट्रिबल बहुत जाद होगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है यानिकि जो इसका फ्रिक्वेंस स्पेक्ट्रम है ना From 20-20KHz का कफी यार यह ओनन वाला हो हं आप लोगों से कि इसी इन ऐसी करता है अगर कोई ऐसा है जिनको एक थोड़ा balanced kind of sound signature पसंद है या फिर ऐसा signature पसंद है जो थोड़ा bright हो तो उनके लिए यार ये C2 Mac Warrior काफी अच्छा I.E.M. साबित हो सकता है but this is certainly different from C.R.A. in the terms of bass region क्योंकि C.R.A. it's a है यह नहीं प्यूद्स साइड बहुत पाल करूश साज फिल्ध के लिए कि अश्याओं पर बिल्कुल भी नहीं है यहाँ पे अपर मिडीर इंद हर्ष नहीं है now how it differs in the terms of sound quality मैं पर sound quality नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा यहाँ पर sound का character बिको जो मैं quality की बात करता हूँ तो यहाँ पर Warner SG है यहाँ पर मेरे पास C3 रखा है और यहाँ पर C2 मैं को रहे है तो quality of the sound तीनों में ही अच्छी है but how is the character of how the sound ठीक है जब आप कान में लगा के C3 को सुनते है तो C3 आपको very close to your ear feel होता है but जब मैं यहाँ बात करता हूँ टेंक्सु वर्नर एज़ी की तो यहाँ पर वर्नर जी ना यहाँ पर C3 से इसी term में यह डिफर कर जाता है वर्नर एज़ी को जब आप सुनेगे तो बिल्कुल आपकी close to your ear sound नहीं करते है काफी distant sound करते है आपको feel होगा कि हाँ है sound थोड़ी दूर से आ रही है और जब मैं यहाँ बात करता हूँ यहाँ पे C2 Macquarie feel तो guys C2 Macquarie भी थोड़ी distant sound करते है क्योंकि एक तो यहाँ पे brighter sound signature करते हैं उपर से अगरे सोचिए close to your ear sound करेंगे तो आपको कितना ज़्यादा परिशानी होगी अपर मिड रीजन में या फिर ट्रिबल रीजन में इसमें ट्रिबल जो है sparky है आपको shimmer ट्रिबल में मिलती है अपकोई detailing feel होती है यहाँ और साथ में मैं को यहाँ पे जो sound stage है वो बहुत जादा वाइट तो नहीं है but still I felt the sound stage is little bit better than C3 तो guys यहाँ पे ता है बहुत ही concise review किसका C2 MacWarrior का and please subscribe to the channel guys subscribe कर लो अगर वीडियो अच्छा लगे तो थमसब दे देना मेरको and because that boost my morale and secondly guys मेरे नामे दिनेश मिलूंगा आपसे किसी अगले वीडियो में and keep listening but at a very moderate level till then take care of yourself bye bye you